है। सात आठ दिन हो गए पार्लियामेंट को चले हुए, अगर अभी तक एक राउंड ऑफ डिस्कशन भी अगर हो गया होता तो हम लोग किसी ना किसी निष्कर्ष पे पहुंचते। तब अगर आप सरकार के जवाब से अगर आप सहमत नहीं होते तो आप बोलते कि भाई हम लोग प्रधानमंत्री से जवाब चाहते हैं, तब आपको जितना हंगामा करना था आप करते। उसके बाद क्यों नहीं आप सदन को चलने दे रहे? वो उसमें चर्चा कराएंगे ही कराएंगे जब उन्होंने स्वीकार किया, बट उसके बाद भी सदन को नहीं चलने दे रहे। और भी राज्यों के विषय हैं।
इस वक्त संसद का मानसून सत्र चल रहा है, लेकिन काफी हंगामेदार। मणिपुर मामले को लेकर के सदन में लगातार विपक्ष के द्वारा सरकार को घेरा जा रहा है और लगातार सात आठ दिनों से यही चल रहा है। सदन की कार्रवाई बीच में ही रोक दी जा रही है हंगामे के कारण। नमस्कार, आप देख रहे हैं deswanews और मैं हूं आपके साथ कुमार कौशिक। आज फिर सदन को बाधित कर दिया गया विपक्षी नेताओं के द्वारा। सरकार को मणिपुर मामले को लेकर के तमाम तरह से घेरा जा रहा है, उनसे जवाब मांगा जा रहा है, वहां पर कार्रवाई करने की बात की जा रही है, प्रधानमंत्री से जवाब मांगा जा रहा है, उनकी चुप्पी पर सवाल किया जा रहा है। और इसी बात को लेकर के chirag paswan बेहद नाराज दिखे आज। आज उन्होंने मीडिया को संबोधित करते हुए क्या कुछ कहा आप सुन सकते हैं।
है। सात आठ दिन हो गए पार्लियामेंट को चले हुए, अगर अभी तक एक राउंड ऑफ डिस्कशन भी अगर हो गया होता तो हम लोग किसी ना किसी निष्कर्ष पे पहुंचते। तब अगर आप सरकार के जवाब से अगर आप सहमत नहीं होते तो आप बोलते कि भाई हम लोग प्रधानमंत्री से जवाब चाहते हैं, तब आपको जितना हंगामा करना था आप करते। पर ये दर्शा रहा है, और अब तो भाई स्वीकार भी हो गया ना अविश्वास प्रस्ताव, उसके बाद क्यों हंगामा, उसके बाद क्यों नहीं आप सदन को चलने दे रहे? भाई अभी अधिकार क्षेत्र है पूर्णतः स्पीकर महोदय का कि वो कब इस पे चर्चा शुरू कराते हैं। दस दिन का समय है स्पीकर साहब के पास।
तो सुना आपने, लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan हत्थे से गर्म हैं, बेहद नाराजगी जाहिर कर रहे हैं। उनका कहना है कि विपक्षी नेताओं के द्वारा सदन की कार्रवाई किसी निष्कर्ष तक पहुंचे, लेकिन वो लोग पहुंचने नहीं दे रहे हैं निष्कर्ष तक और लगातार बाधा उत्पन्न कर रहे हैं, हंगामा कर रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं। लोगों की समस्याओं की बात वहां नहीं की जा रही है, जनता की समस्याओं की बात वहां नहीं की जा रही है, बेरोजगारी महंगाई की बात नहीं की, की जा रही है। काम वाली बात विपक्षी तो कर नहीं रहे हैं, लेकिन लगातार हंगामा कर रहे हैं। ये नहीं होना चाहिए। बता दूं कि सदन में इस समय हंगामा मणिपुर मामले को लेकर के हो रहा है। जिस तरीके से मणिपुर जल रहा है, मणिपुर में जिस तरीके से महिलाओं के साथ गलत कृत्य किया गया, उसको लेकर के विपक्ष जो है मुखर है और विपक्ष के द्वारा बीजेपी सरकार यानी कि modi सरकार को घेरने का काम किया जा रहा है। modi सरकार पर लगातार तोहमत लगाया जा रहा है। pm narendra modi के ऊपर भी सवाल किए जा रहे हैं। उनकी चुप्पी को लेकर के कहा जा रहा है कि pm narendra modi ने संज्ञान नहीं लिया, उन्होंने चुप्पी साध लिया इस मामले पर, उन्होंने कभी भी किसी तरह की कार्रवाई की बात नहीं की। और इसी बात को लेकर के सदन में लगातार हंगामा चल रहा है और आज chirag paswan इस विषय को लेकर के, इस बात को लेकर के बेहद नाराज दिखे। तो अब तक के लिए बस यही तक, फिर मिलते हैं नए मुद्दे नए सरोकारों के साथ। तब तक deswanews देखते रहिए। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।